हेलो स्टुएंट्स वेलकम तू माई चैनल इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.3 का कोश्चन नमबर बन करेंगे यह एक्सरसाइज पूरी कॉम्पलिमेंटरी एंगल्स पर डिपेंड है कॉम्पलिमेंटरी एंगल्स पर एंगल्स होते हैं जिनका सम 90 डिज़ी होता है इसमें कुछ फॉर्म रहेे पता होने चाहिंहें जैसे की साइन 90 डिग्री माईनस एठ थीटा इकोल टो कॉसए के एक्षोल होता है same it is cos cos 90 degree minus a equal to sin 1 equal हो जाएगा वैसे ही tan 90 degree minus a cot 1 equal होगा और cot 90 degree minus a tan 1 equal हो जाएगा सेक 90 degree minus a या फिर theta equal to cos1 equal होगा और cosa 90 degree minus theta सेक 1 equal होगा तो हमें इस exercise में इनी formulas का यूज करना है पेला question है हमारा sin 18 degree upon cos 72 degree अभी हमने पढ़ा कि sin 90 degree minus 1 equal to cos से होता है तो हम यहां पर इसी को apply करेंगे sin 18 degree है तो हम इसको ऐसे भी लिए सकते है 90 degree minus 72 degree upon में cos 72 degree इन में से हम किसी को भी एक को change कर सकते हैं जिसका हमारा मन करें कोई भी हमाँ change कर सकते हैं तो मैंने यहां पर sin कोई को change कर लिए sin 90 degree minus 72 degree अगर में माइनस करती हूं तो हमारा sin 18 degree ही आ जाता है तो देखें अभी हमने पड़े sin 90 degree minus 1 cos 1 होता है तो यहां पर आ जाएगा cos 72 degree upon में cos 72 degree cos 72 से cos 72 cancel हो जाएगा तो हमारा answer निकल कर आ जाता है 1 अब हम इसका second part कर लेंगे 10 26 degree upon में cos 64 degree इसमें से भी हम किसी एक को भी change कर सकते हैं यहां पर मैं उपर वाले को as it is रख लेती हूं और नीचे वाले cos को change कर लेती हूं तो cot 90 degree minus 26 degree अगर हम करते हैं तो हमारा वह 64 degree निकल के आता है तो यहां पर हो जाएका 10 26 degree upon में cos 90 degree minus theta अगर करते हैं तो वह 10 एक एक उकल होता है तो यहां पर हो जाएका 10 26 degree इनको भी cancel कर देते हैं तो आ जाता है हमारा one answer next question है हमारा cos 48 degree minus sin 42 degree इसमें से भी हम किसी भी एक को change कर लेते हैं तो हम कर लेते हैं cos को change कर लेते हैं cos 90 degree minus 42 degree अगर करते हैं तो हमारा वह 48 degree के एक कोल हो जाता है माइनस sin 42 degree अब देखिए cos 90 degree minus 1 theta जो होता है किसके एक एक वल आइनके एक वल तो यहां पर हम लिख देते हैं sin 42 degree minus sin 42 degree अब sin 42 degree में से sin 42 degree हम अगर minus करते हैं तो हमारा answer जायते है 0 यह हमारा answer है next देख लेते हैं question question number 4 cos 31 degree minus sac 59 degree यहां पर भी हम किसी एक को change कर लेते हैं तो cos 31 degree minus sac 90 degree minus 31 degree अगर हम करते हैं तो हमारा 59 degree निकल के आएगा तो हो जाता है cos 31 degree और देखें सेक 90 degree minus a हम करते हैं तो हमारा cos 1 बन जायेगा तो minus कर देते हैं तो यहां पर भी हो जाता है cos 31 degree इन दोनों को भी हम minus करेंगे तो हमारा answer 0 निकल कर गाएगा I hope आपको यह question समझ में आ गए होंगे 10th class का पूरा match पढ़ने के लिए मेरे इस channel को subscribe करें और like करें